इस गटना के सभी पातर कालपनिक है इसका मेरी निजी जिन्दगी से कोई लेना देना नहीं है के सोचा नहीं था मेरी जिन्दगी में बेक ऐसा किस्सा सुमार हो गया के सोचा नहीं था मेरी जिन्दगी में बेक ऐसा किस्सा सुमार हो गया नजरे नहीं मिली हमारी फिर भी करार हो गया पहल उसने की थी फिर तो बातों का सिलसला जोरदार हो गया और अभी कुछी दिन पहले की तो बात है मेरे दोस्त मुझे भी एक बेव खलड की से प्यार हो गया क्यार पांच मिन्ट में कॉल करकर तुम्हारे पास हुए ऐसास दिलाती थी शूवे से लेकर रात तक उसी से बाते करते करते आखे सोजाती थी देर तक सोता मैं क्योंकि मुझे सूवे फोन करकर बड़े प्यार से जगाती थी बूख नहीं होती मुझे फिर भी अपने कसमें देकर खाना खिलाती थी और कुछी दिन में साधी तक का मंड़क तयार हो गया अभी कुछी दिन पहले की दो बात है मेरे दोस्त मुझे विग वेव, फॉलड की से पयार हो गया कि बातों का सिल्सिला चलता रहा तो एक दिन उसने मिलने के लिए बुलाया था 24 नुवंबर का दिन था उसे बलेक पसंद था मैं भी उसकी तरह बलेक पैन गया था सामने आई तो मैंने मिलाने के लिए आथा गेवड आथा पर उसने मेरा आथ पकड मुझे कसके गले लगाया था खुश वो अच्छी आ रही थी उससे कोको बटर का लोशन जो लगाया था और उसे जो पसंद ही ना उसे जो पसंद ही ना वो रेड वेल वेट की चोकलेट भी तो लाया था बात साधी पर ना रुके अब तो बच्चो तक का करार हो गया और अभी कुछी दिन पहले की तो बात है मेरे दोस्त मुझे बिग बेव फालड की से प्यार हो गया के मुलाकात अच्छी ना रही अमारी उसके मुताबिक के मुलाकात अच्छी ना रही अमारी उसके मुताबिक अब वो थोड़ा चिड़-चिड़ी हो गई थी पता नहीं लगा कब अमारी गंटों की बाते मिन्टों में शिफ्ट हो गई थी मैं उसका इंतजार करता रहा पर वो अपनी दुनिया में कहीं खो गई थी एक वीक तक कुछ ना खाया तो मैं बिमार हो गया अभी कुछी दिन पहले की तो बात है मेरे दोस्त मुझे विग बेव फालड की से प्यार हो गया के जल्दी उठ जाता हूं मैं के जल्दी उठ जाता हूं मैं पहले की तरह उसका कोल नहीं आती हाँ ग्यारा बजे के आसपास हमारी दो चैर्मिंटों के लिए बाते जरूर हो जाती चलो मैं करती हूं थोड़ी देर में ये बोलकर वो अरबार फोन रख जाती एक दिन फोन आया और ब्रेक अफ कर लिया कमभक्त मेरा कसूर तो बताती अमित रोना मत तूं रो रो कर तेरा चैरा वेकार हो गया अभी कुछी दिन पहले की तो बात है मेरे दोस्त मुझे बेग बेओ फालड की से प्यार हो गया